यूं तो मीम्स हजारों बनी हुई है Mechanical Engineering पर, मगर उनकी स्क्रीन की इंटेंसिटी को सिर्फ और सिर्फ वही समझते हैं। Memes, reels, short, fake news अक्सर आपके दिमाग में ऐसा इल्यूजन क्रिएट कर देती हैं जिससे इंप्रेस होकर कई बार अपने लाइफ के इंपॉर्टेंट डिसीजंस ले लेते हो। लेट मी टेल यू, ये जितना भी कंटेंट है ये सिर्फ और सिर्फ आपके एंटरटेनमेंट के लिए बनाया जाता है, जिसकी वजह से अक्सर जो रियलिटी है वो कॉम्प्रोमाइज हो जाती है। सो, इसीलिए हम आज की वीडियो लेके आए हैं आपके सामने रियलिटी लाने के लिए। So welcome back to our channel Career Vyas, the one stop solution to all your college and career related queries. और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं all about mechanical engineering and its scope in future. Mechanical engineering को एक अट्रैक्टिव कोर्स बनाती है इसकी ग्लोबल डिमांड, इसमें मिलने वाली हाई पेड जॉब्स और मॉडर्न टेक्नोलॉजी में काम करने का मौका तो तुमको मिलेगा ही यार। तुम लोगों ने कोट तो सुना ही होगा यार, लिटिल नॉलेज इज डेंजरस। तो भाई इसी डेंजर से बचने के लिए ऊपर दिख रहा है आई बटन पे क्लिक करो और पूरा ज्ञान ले लो। इससे पहले हमने एक वीडियो केमिकल इंजीनियरिंग की बनाई थी, उसे देखो और जितने भी कोर्सेज हैं सब पे वीडियोस आ रही होंगी, सबको देख के अपना ज्ञान पूरा कर लो। और सुनो यार, ये अपनी ज़िंदगी के फैसले लेने के लिए ना अपने रिलेटिव्स और अपने दोस्तों के सजेशंस को मानना बंद कर दो, बल्कि अपनी एबिलिटीज़ और रियल फैक्ट्स को ट्रस्ट करो। अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ यार। और हाँ, ये वीडियो बनाने के लिए ना हमने बहुत सारे Mechanical Engineering के एक्सपीरियंस्ड लोगों से उनके एक्सपीरियंस को समराइज करके हमने ये वीडियो बनाई है, तो ज़रा गौर फरमाइएगा। जब मैं छोटा बच्चा था बड़ी शैतानी करता था, पर अक्सर मेरे दिल में एक ख्याल आता था कि आखिर ये Mechanical engineers जो हैं ये करते क्या हैं।
बात तो सही है।
तो भाई मेरे पास तो कोई था नहीं उस टाइम पे बताने के लिए, तो मैं ये नहीं मान लिया था कि जितने भी machine, I trust you guys, मुझे पूरा भरोसा है तुम पे कि तुम्हें ये पता होगा कि रिपेयर करने वाले जो लोग हैं ये Mechanical engineer तो नहीं है। तो आखिर Mechanical engineer है क्या और ये करते क्या हैं? तो चलो बात करते हैं roles and responsibilities of a mechanical engineer. तो पहला काम है प्रॉब्लम को एनालाइज करके ये पता लगाना कि कौन से डिवाइस से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। दूसरा काम है डेटा एनालिसिस के बेसिस पे मैकेनिकल डिवाइसेस और थर्मल डिवाइसेस को डिजाइन एंड रीडिजाइन करना। तीसरा काम है जो भी हमारे टेस्ट रिजल्ट आ रहे हैं उसके बेसिस पे डिवाइसेस को रीडिजाइन करना। और आखिरी काम होता है इक्विपमेंट के फेलियर का रीजन पता लगा के उसकी रेमेडीज को रिकमेंड करना। तो किसी भी फील्ड में करियर सेट करने से पहले हमारा सबसे पहला कंसर्न होता है टाइप ऑफ जॉब्स। तो देखो, Mechanical Engineering में जो टाइप्स ऑफ जॉब है तुम्हारे लिए वो ज़्यादातर फील्ड वर्क रहने वाली है, यानी फील्ड में रह के काम करना पड़ेगा। मगर कुछ लोग होते हैं भाई जिन्हें फील्ड में काम नहीं करना, जिन्हें बैठ के काम करना पसंद है, तो उनके लिए डेस्क जॉब भी अवेलेबल है। अब यार बात हो गई जॉब की, तो बात करते हैं स्किल्स की। आई होप स्किल्स तो पता होंगे क्या चाहिए, नहीं पता तो बिना स्किल जाने क्या बिन पैंदी का लोटा बनने जा रहे थे?
कोई नहीं यार, मैं हूं ना, मैं बताता हूं क्या स्किल्स चाहिए। तो Mechanical engineer बनने के लिए तुम्हें जो स्किल्स चाहिए वो है creativity, math skills, mechanical skills, problem solving skills और आई फॉर डिटेल। तो अगर तुम्हारे अंदर ये सारे स्किल्स हैं देन गो फॉर इट, और कमेंट करके हमें जरूर ये बता देना कि तुम्हारे अंदर स्किल्स हैं या नहीं, और अगर किसी स्किल में डाउट हो यार तो वो भी पूछ लेना। अब अगर सारे गुण मैच हो गए हो तो वीडियो लाइक कर दो, जिससे हमारा भी मुंह मीठा हो जाए। तो चलो आगे बढ़ते हैं Eligibility एंड प्रोसेस की तरफ। तो सबसे पहले तो यार टेंथ के बाद आपको साइंस स्ट्रीम चूज कर लेनी है with PCM as your main subject. इसके बाद आपको अपने ट्वेल्थ के साथ साथ एंट्रेंस एग्जाम भी देने हैं ताकि एक अच्छा कॉलेज मिल सके। फिर उसी कॉलेज में आपको अपनी बैचलर ऑफ engineering कंप्लीट कर लेनी है। उसके बाद एक सूटेबल माइनर यानी कि आपके कोर्स के एक सब ग्रुप में आपको अपनी इंटर्नशिप कंप्लीट कर लेनी है। फिर इसके बाद आप अप्लाई करोगे अपनी अप्रेंटिसशिप के लिए और इसके बाद फाइनली आपको मिल जाएगी आपकी जॉब, और कुछ साल जॉब करने के बाद मिल जाएगा आपको आपका लाइसेंस। फाइनली देखते हैं किन रास्तों पे चल के आपको Mechanical engineer की उपाधि हासिल होगी। तो बैचलर्स में यार आप कर सकते हैं BTech in mechanical engineering, mechatronics and mechanical and automation engineering. Also you can go for diploma in mechanical engineering as well as mechatronics. और उसके बाद आपको करने पड़ सकते हैं कुछ पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज जैसे कि MBA in supply chain management, masters of engineering in tool design, MTech in mechanical engineering, mechatronic courses and masters in nano technology. अब देखते हैं कौन सी गाड़ियां इन रास्तों में सबसे अच्छी चलने वाली हैं, यानी बात कर लेते हैं कॉलेजेस के बारे में। तो best college for mechanical engineering are IIT Delhi, NIT Trichy, Manipal Institute of Technology Manipal, College of Engineering in Pune and BITS Pilani and many more. अब देखो कॉलेज की जो जर्नी है यार वो तो सिर्फ और सिर्फ चार साल रहने वाली है, मगर उसके बाद की पूरी ज़िंदगी तुम्हें अपने काम के साथ काटनी है। तो भैया कोर्स ध्यान से चूज करना यार, क्योंकि तुम्हारी एक लापरवाही तुम्हें अब अनचाही जगह पहुंचा सकती है। अब समझते हैं what needs to be studied in this course during your college time. So भाई देखो, अब नाम में ही मैकेनिकल है तो न्यूटन चाचा के मैकेनिक्स के नियम तो आएंगे ही आएंगे, मगर इसके साथ साथ इस बार ना उनके साथ उनके दो छोटे भाई डायनामिक्स और थर्मोडायनामिक्स भी आएंगे। अब कहीं तुम ये तो नहीं सोच रहे कि ये सब तो मैंने पहले ही पढ़ लिया है। भाई ऐसा सोचना भी मत यार, जैसे जैसे कॉलेजेस मिल रहे हैं बेचैनी बढ़ती जा रही है, और आखिर बढ़े भी क्यों ना भाई। हमें स्कूल में ये तो सिखाया जाता नहीं है कि engineering में क्या पढ़ेंगे, engineering की कौन सी ब्रांच का क्या स्कोप है। इतने सारे कोर्सेज, इतने सारे कॉलेजेस और इतना सारा कंफ्यूजन। सो भाई stay tune with Career Vyas, channel को फॉलो करो, सब्सक्राइब करो और बने रहो हमारे साथ। अब जैसे हर सब्जी आलू के बिना अधूरी होती है, वैसे ही करियर की बात बिना पैसों के की जाने वाली अधूरी होती है।
तो देखो यार, वैसे मेरे हिसाब से पैसा उतना इंपॉर्टेंट नहीं होता जितना लोग समझते हैं, मगर पैसा इंपॉर्टेंट तो है। तो चलो बात कर लेते हैं पे स्केल की। तो यार इस फील्ड में आपका जो पे स्केल रहता है वो डिपेंड करता है आपके डेजिग्नेशन पे। जैसे for purchase and quality control executive the salary is around five lakh per annum, for a design engineer the salary is around four lakh per annum, for mechanical engineer the salary is around four point seven lakh per annum, for the role of assistant mechanical manager the salary is around four point five lakh per annum, and for the professor the salary is around four point two lakh per annum. और आपकी होप से भी ऊपर स्कोप है इसमें। 2015 में Indian market for mechanical engineering was about 40 billion US dollars. इसके अलावा you can discover work in aviation, compound assembling plants, vehicles, innovative work, oil and investigation, rail line, production line and numerous others. बहुत सारे Mechanical engineer से बात करने के बाद हमारा प्रेडिक्शन ये है कि 2026 के बाद से ये सेक्टर रैपिडली राइज करेगा। Nano technology, biomedical designing, artificial intelligence और एडवांस मैकेनिक्स भी कुछ ऐसे इनोवेटिव एरिया हैं जिन्हें एक Mechanical engineer चूज कर सकता है। क्या लगता है बन जाओगे?
क्यों नहीं?
अगर हाँ तो यार हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। और एक बात और, अगर तुम भी अपने दोस्तों के साथ रोबोट बनाना चाहते हो तो यार उन्हें ये वीडियो शेयर कर दो। और अगर तुम्हारा भी सपना यार देश में रिवॉल्यूशन लाने का है तो याद रखना sir A P J Abdul Kalam, Satish Dhawan, E Sreedhar the metro man of India और सर विवेश्वराया इंडिया के पहले इंजीनियर, ये सब भी एक Mechanical engineer ही थे। अगर अभी भी कोर्स चूज नहीं किया है तुमने या फिर जिस कोर्स में हो उसका स्कोप अच्छे से नहीं पता है तो यार हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि हम हर कोर्स पे वीडियो बनाने वाले हैं। जिंदगी का सवाल है यार, एक सब्सक्राइब में तुम्हारा क्या ही चला जाएगा। तो चलो यार मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।